हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू माई चैनल फूडी नमस्ते आप सब कैसे हैं आई होब आप सब बहुत अच्छे होंगे आज मैं सर्दियों में बनने वाला खास रायता लेके आई हूँ वो बनाने जारी हूँ में बत्वे का रायता रायते तो आपने बहुत सिखाई होंग मगर सर्दियों की सीजन का विशेश रायता जो बनता है वो बत्वे का रायता बनता है कैसे मैं बनाती हूँ तो देखिए यह मैंने बत्वा ले लिया है अच्छे से धोके इनको साफ कर लिया है बत्वे बहुत मिट्टी होती है तो तीम चार पानी से फ्रेंड्स अच्छे के लगबग पानी पान होने देते हैं अब इसमें बत्वे को डाल लेते हैं और इसको बॉयल होने के लिए अब सारा बत्वा मैंने इसमें डाल दिया अब इसको एक धकन से ढब देंगे और 5-7 मियाट तक उबलने देंगे देखे फ्रेंट्स बहुत अच्छे से उबल रहा है और यह लगभग अच्छे से उबल चुका है complete है बल्कुल बस गैस बन कर देंगे और इसको निकाल लेंगे अ इसको चलनी में इस तरह से निकाल लेंगे जिसले का पाणि निकल जाए अभी बहुत गर्व отвеч मिख्णर में पीछने पहले इसको अच्छे से ठंडा कर लेंगे अब यह ठंडा हो गया अच्छे से फ्रेंड तो इसको मिक्सर जार में डाल लेंगे इसे हमें ब्लेंड करना है अब यहीं पर हरी मिर्ष्ट डाल लेंगे काटके इसको भी हमें पीसना है कि अब इसको बंद कर लेते हैं और इसको पीस लेते हैं बफिष बहुत घरम होता है इसलिए सर्दियों में खाय जाता है तो चलिए इसको पीस लेते फिर रगता बनाने की प्रोसर शुरू करते हैं कि ऐस से अच्छे से पिस चुका है तयार है बीलगूर देखिए और सर्व कर लेते हैं फिर राइता बनाते हैं फ्रेंट्स बत्वों में आयरन बहुत होता है इसलिए हीमोगलोविन की कमी को यह पूरा करता है इसको जरूर खाना चाहिए सभी को अब यह दही ले लेंगे एक कोळी दही को डाल लेंगे इसमें बहुत ही गारा दही यह ताजा है रायते के लिए दही लेना है यह बहुत गारा और आन पत्वा पत्ला करना को इस बत्र ज्समें पांगे नले से मत 미안 चाहिए अच्छे से बहुत से और हैं दिख्या 7 दोएंगा इतना ही ऑदम इंग्या हो गया है इतना ही मंको रखना है ना ज्यादा पतला है ना बहुत गाण में आरे कि यह बत्वह मैंने इसमें निकाल लिया था बहुल में अब इसको इसमें डान में को Fragen मैंने डाल लिया अच्छे से इसको चलाते हुए मिक्स करेंगे दही और बत्वा आपस में विर्कुल एक सार हो जाए मतलब मिक्स हो जाए अच्छे से है अब अच्छे से मिक्से ऊचुका इस को डालींगे स्वाद उसार नमक तो थोड़ा सा काला नमक डालेंगे फिर कि यह भुणा जीन राबर को आधा चम्मच इसा का तो अधस कुट्वास हो डाल थेंगे अब इस सभी चीजों को अच्छे से मिक्स करते वें चलाएंगे देखिए कि इतना बढ़िया रहता बनके तियार हो गया है अब इस पर तड़का भी लगाना है तो चलिए तड़का लगा लेते हैं अब मैंने गैस ओन कर दी इस पर रख देंगे तड़का लगाने के लिए एक पैंड दो चम्मच ऑईल डाल देंगे अब इसको अच्छे से गरम होने देंगे अब तेल अच्छे से गरम हो गया तो जीरा डाल देंगे चम्मच भर कर जीरा गरम हो गया है तो पिंग डाल अब अच्छे से बून लेंगे गैस मैंने आफ कर दी बहुत गरम हो गई थी फ्रेंज अब इस पर तड़का डाल लेते हैं और तुरण धब देंगे इसको देखिए अब डकन खोल के आपको दिखाते हैं कितना यमी रहता लग रहा है तड़का भी बहुत अठ्छे से लगा है और एकदम यह देखिए गाडा बना है मैं आपको चला के भी दिखाती हूँ देखिए कितना गाडा है और तेस्टी भी बहुत ही होगा healthy भी फ्रेंड़ है इसको जरूर बनाए अपने family फ्रेंड़ पर शेयर करें रेस्पी I hope आपको अज की रेस्पी बहुत अच्छी लगियोगी रेस्पी अगर अच्छी लगियो फ्रेंड तो वीडियो को लाइक कर देश ईयर कर द